तो ये तस्वीरे आप देख रहे हैं ये अस्पताल से निकलता हुआ सुगदेव सिंग का शव और पोस्ट मॉटम दिर रात हुआ क्योंकि जो परिवार वाले हैं जो राजपूत समाज के लोग हैं या राजपूत करणी सिना के समर्थक हैं वो धरने पर बैथे हुए थे उन स्मॉटम हुआ और उसके बाद अब शव को जो है जो राजपूत सभाग रहे हैं वहां ले जाया जा रहा है वहां पर रखा जाएगा अंतिम दर्शन के लिए क्योंकि बड़ी संक्या में वहां पर भी लोग मौजूद हैं सुग्देव सिंग कई बार चर्चाओं में आए सबसे पहले तब चर्चा में आए जब वो पदनावत फिल्म के दौरान विरोध करते नजर आए थे और ऐसे में एक राजपूत समाज का बड़ा चेहरा भी थे और उनकी जब हत्या हुई तो वाकई में प्रदेश देल गया देश भर में सवाल खड़े होने लगे कि लौर है और अब राजस्थान में उसने सुगदेव सिंग की हत्या करवा दी दिन दहाडे घर के अंदर दो हमलावर दाखिल होते हैं वो अपने आपको परीचित बताते हैं नवीन जो दुकान दीपक हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ रहे हैं दीपक यहां से शव निकल चुक और अब यहां से हम उनके पीछी जाएंगे को कि यहां पर से ज्यादा दूर नहीं है और शव को यहां से ले जा रहा है ताकि वहां पर अंतिम दर्शन हों के लिए लोगों के रखा जा सके साथ ही यह कहा जा रहा है कि जो लोग होंगे वहां से दर्शन करने के बाद कुछ निवास पर रुक रही है और उसके बाद महां से वो शव को आगे लिया जाएगा जो अस्पताल में सवाई मान सिंग जो अस्पताल है वहाँ पस पोस्मोटम देर रात हुआता और पोस्मोटम के बाद यहां पर लोगों की भीड जूटी शुरू होगी थी प्रशासन के अला बराबर नज़ा रख रहे हैं और अब यहां उनके शव को देख सकते हैं आप जैपूर की जो सड़के हैं मानसरोवर के बाद यहां लाया गया था यहां से आगे की तरफ रूट जो है वो जा रहा है और लोगों ने सुबह से यहां पर जो लोग उनके रिश्टदार और कर अबुलेंस में उनके शव को रखा गया था जिसके बाद लोगों ने फूल मालाएं चड़ाई हैं जो पोस्टमोटम हाउस पर उनके करनी से नसर जुड़े और रिश्टदार आया था और उसके बाद अब यहां से उनके शव को लेया जा रहा है गारियों का काफिला चल र पुलिस कर्मियों को टोकलियों में रखा है ताकि लोग लोग के हिसाब से चलें और देख सकते हैं आप अब कुछ देर में ही उनके उस जगह पर जो उनका शव है उनको लेया कर रखा जाएगा जहां पर लोग अंतिम दशनों को लेया यहां पर जो जैपूर में लोग तो उसके बास से ही लगातार यह कहा जाता था कि देखे अब यहां पर उनके शव को लिया गया है और आप तस्वीरों में देखेंगे जो कुछ लोगों की भीड़ यहां पर होनी थी वो यहां पर तैयारी की जा रही है क्योंकि यह कहा जाता था कि कि सुग्देर सिंग जो गोगा मेरी ते रहने वाले थे दाओं मैंता दाओं यह गोगा मेरी है उनका वहां पर वो पहुंचेंगे लेकिन यहां पर देख सकते हैं उनके शव को यहां लाया गया है और यहां पर अंतिन दर्शनों के लिए एम्बुलेंस से बाहन लोग प्र अब देख सकते हैं कि अबहर काफी है लोगों में गुसा भी है उनके समर्थकॉं में भारी गुसा असबात को लेकर अब करो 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 तो यह तस्वीर आप देख रहे हैं जब सुगदेव सिंग गोगा मेडी का जो पार्थिव शरीर है वह पोँच चुका है जो राजपूत सभाभवन है वहां पर और यहां अंतिम दर्शन के लिए रखा जाएगा उसके बाद गोगा मेडी हनुमान गर इसकर्ट का गोगा मेडी अ काउं है जहां से सुकदेव सिंग आते हैं वहां उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। भवानी हमारे साथ हमारे सायोगी बने हुए है वानी बड़ी संख्या में लोग पहुचे और नारे बाजी भी कर रहा है सुकदेव सिंग गोगा मेरी को लिखर देखें उनके जो समर्थक है उनके चाहने वाले बड़ी संक्या में यहां पर पहुचे हैं और इस वक्त उनकी पार्थी शरीर है इसमिक राजपुत सभावं लाया गया राजपुत समाज की सर्वोच संस्ता है और यहां पर उनके समर्थक बड़ी संक्या में पहुंच गए हैं क्योंकि सुद्धेव सिंग गोगा मेडी एक समाजिक नेता थे समाज से जोड़े मुद्ध उठाते ते युवाओं में काफी लोग प्रिये थे इसलिए यहां पर उनके जो समर्थक हैं यहां पर कुछ देर अंतिम दर्सन के लिए पार्तिव शरी रखा जाएगा और उसके बाद में यहां से सीधे गोगा मेडी ले जाए जाए जाएगा हनुमान गड़ का गोगा मेडी जोगा पैत्रिक गाउं हैं और वो अपना सरनेम भी अपने गाउं के नाम पर लगाते थे इसलिए सुदेव स किया जाएगा ते तमाम तरीकी के तैयारियां हो रही हो यहां पर जादा देर तक नहीं रोका जाएगा क्योंकि आज ही अंतिम संसकार करना है और सवा तीम बजे का वक्त ते किया गया गोगा मेडी के अंतिम संसकार के लिए और यहां पर पुलीस के भारी इंतिजा में बह क्यादाने कि समय पर गोगा-मेडि यहां से ओभाट इनन काउंटर की बात कर रहे थे अब आप देखिए कि यह जो घुआ है ना लगाता नारे बाजी होड़ी है यहाँ पर भारी गुस्सा समर्तकों में उनके पार्तिव शरीर को बाहर रखना बाहर ते की गई ती की पार्तिव शरीर को यहाँ पर रखा जाएगा सबाब हो ने लेकिन क्योंकि इस तरीके से समर्तकों में गुस्सा